आज के वीडियो में बनाने वाली हूँ पनीर के पराथे जिसके सारे टिप एंड ट्रिक्स मैं आपके साथ सेयर करने वाली हूँ तो उसके लिए सबसे पहले हमें आटा गुंदा है इसके लिए मैंने लिया है दो कप आटा उसमें डाला है नमक, तेल और अजवाइन और इसक हमें यह हमारा सॉफ्ट ओ बन गया है इसे 15-20 मिनट के लिए हम साइड में रख देंगे तब तक हम पनीर को अच्छे से मैस कर लेते हैं अगर आपका पनीर हार्ड है तो आप कद्दू कस्य करें मेरा तो सॉफ्ट था तो मैंने हाथ से कर लिया अब एक कडाई में तेल गरम करेंगे मैं डालेंगे जीरा यह कि एक बड़ा प्याघ है यह से बारीक काट लिया है इसे थोड़ी देर भूनेंगे जैसे ही नमक हलदी थोड़ा सा Garam Masala Lal मिर्छ पाटर थोड़ा सा थनिया पावडर इनसब को अच्छे मिक्स करेंगे अगर लगे कि जल रहा है तो एक दो चमबच पानी डाल सकते हैं मसाले में अब इसमें हम पनीर डाल देंगे जो हमने मैस करके रखा था पनीर वो डाल देंगे और अच्छे से अगर पानी जैसा लगता है तो थोड़ी देर से बून लेंगे और इसे एकदम ड्राइ कर लेंगे अब इसमें मैंने सारे पुदीने के पत्ते धनिया के पत्ते और कड़ी पत्ता यह सब मैंने बारी काट लिया है इसको मैं इसके साथ मिक्स कर लूँगी आपके पास जो भी अब हम इसे ठंडा करने के लिए एक प्लेट में फैला देते हैं जिससे जल्दी ठंडा हो जाएगा तो हमारी फीलिंग भी रेडी है 15 मिनट हो गए हैं आटे ने भी रश्ट कर लिया है इसकी हमें गोलिया बनानी है तो छोटी छोटी गोलियां बना लेंगे इसकी अब एक प्लेट में तेल लगा के उसको इसमें गोलियों पर इसमें रख देंगे ताकि इस सुखे न और इसके ऊपर एक कपड़ा डाल देंगे एक गोली को निकालेंगे बागी को हम कपड़े के नीचे ढखके रख देंगे अब हमें इसे थोड़ा सा बेलना है अगर चिपके तो इसके अंदर रखेंगे फीलिंग और इसे अब हमें फोल्ड करना है तो इस तरह से इसको फोल्ड करें और जो उपर का एक्स्ट्रा आटा है उसको हटा देंगे नहीं तो यह बीच से मोटा हो जाएगा को अब हम इसे थोड़ा सा बिष्ट करके हलके हलकए हातो से की उसको फेल एगे को पेलेंगे नहीं यह या गहां भीर या तेल हम में पंड़ और परगर लगण में पत्रव परेड़ के दोईैँ यो तरब दबाने भीर खेए, पर या पनीर के नहीं टियां आप सो य कॉज़्ट करें प्लं करने हो नियुलत और कॉजर्थे देखिए इसमें फिलिंग चारो तरफ अच्छी तरह से फैली है देखिए ऐसे नहीं है कहीं पे कम है कहीं पे जादा है आप इस ट्रिक से बनाएंगे तो बहुत ही अच्छे आपके पनीर पराठे बनके तयार होंगे अब इसे आप दही, अचार, सौस, केचप किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं तो यह थी मेरी आज की रेसिपी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब पचलें बाई